आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे क्या आपने अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट कर दिया है और रीसेट करने के बाद आप उसमें एक आईडी बनाना चाहते हैं, एक नया अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं, तो कैसे आप क्रिएट करेंगे इस वीडियो के अंदर हम आपको स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स में बताएंगे कि आखिरकार रीसेट किए हुए मोबाइल में अपना आईडी कैसे बनाएंगे। अगर आप पुराना वाला आईडी चालू करना चाहते हैं तो पुराना वाला भी आईडी चालू कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको पासवर्ड पता होना चाहिए। तो हम यहाँ पर एक नया आईडी बनाएंगे क्योंकि मैंने ये कल ही मोबाइल को रीसेट किया है। तो हम यहाँ पर प्ले स्टोर पर क्लिक करते हैं, हमारे सामने इस तरीके से पेज आ जाता है। अब यहाँ पर आपको मिलेगा साइन इन बटन और आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्रिएट अकाउंट का और आपको क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है। अगर आपका पहले से आईडी बना हुआ है तो यहाँ पर आपको अपना email ID डालना होगा और उसका पासवर्ड डालना होगा और आपका email ID लॉगिन हो जाएगा। लेकिन हमें यहाँ पर एक नया बनाना है तो यहाँ पर मिलेगा फॉर माई पर्सनल यूज और आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम, यहाँ पर आपको अपना लास्ट नेम इंटर करना है। तो फर्स्ट नेम पर क्लिक करके जो भी आपका नेम हो वो आपको फर्स्ट नेम यहाँ पर इंटर कर देना है। नीचे आपको मिलेगा आपका लास्ट नेम, तो यहाँ पर आपको अपना लास्ट नेम इंटर कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट करना है। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज आएगा। यहाँ पर आपको दिखाई देगा बेसिक इन्फॉर्मेशन, यानी कि यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर करना होगा। तो जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो वो आपको यहाँ पर इंटर करना है। जैसे आप यहाँ पर इंटर करेंगे, इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर अपना ईयर चूज कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा जेंडर और आपको जेंडर पर क्लिक करके आपको अपना जेंडर चूज करना है। उसके बाद नीचे मिलेगा नेक्स्ट बटन और आपको फिर नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर सजेशन में बहुत सारी email ID दिखाई जाएंगी। तो इनमें से जो भी email ID आप बनाना चाहते हैं वो आप यहाँ से ले लेंगे। इस email ID को आप बनाना चाहते हैं वो आपको email ID चूज़ करना है। उसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हैं आपके सामने आ जाएगा क्रिएट ए स्ट्रॉन्ग पासवर्ड। तो यहाँ पर आपको अपना जो भी पासवर्ड बनाना हो वो आप यहाँ पर पासवर्ड को इंटर करिएगा। जैसे आप पासवर्ड इंटर करेंगे उसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हैं आपके सामने आ जाएगा ऐड फ़ोन नंबर। अगर आप अपना मोबाइल नंबर ऐड करना चाहते हैं तो यस I am N पर क्लिक करेंगे। अगर अपना मोबाइल नंबर ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आप यहां पर स्किप कर देंगे। आपको यहां पर स्किप बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा। आपके सामने आ जाएगा रिव्यू योर अकाउंट इन्फो और यहाँ पर आपका अकाउंट दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा नेक्स्ट और आपको नेक्स्ट करना है। जैसे आप यहाँ पर नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने गूगल के privacy and term and condition आ जाएंगी। उसके बाद नीचे आ जाना है, यहाँ पर मिलेगा I agree और आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा। जो आपका google account होगा वो यहाँ पर बन के रेडी हो जाएगा। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेते हैं।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे सामने आ गया है गूगल सर्विस और हमारा जो Google Account होगा वो यहाँ पर पूरी तरीके से बन गया है। तो रीसेट करने के बाद आप एक नया email ID या Google Account को बना सकते हैं, यानी कि प्ले स्टोर की आईडी को आप बना सकते हैं। अब हमारा यहाँ पर प्ले स्टोर आसानी से चालू हो जाएगा, ओपन हो जाएगा, कोई भी हमें यहाँ पर परेशानी नहीं मिलेगी कि आखिरकार प्ले स्टोर की आईडी को कैसे बनाया जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।